अगर आप भी एक housewife हैं, अपना टाइम और पैसा दोनों बचाना चाहती हैं मेरी तरह, तो ये वीडियो आप ज़रूर देखिएगा। इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही अच्छी अच्छी tips मैंने ऐड किया हुआ है। तो मेरा पहला टिप ये है कि जब भी हमें दिन में पर्दे को मोड़ना होता है, इकट्ठा करना होता है, ताकि दिन में रोशनी हमें रूम में चाहिए होती है, तो हमें समझ नहीं आता है कि हम पर्दे को किस चीज़ से बांधें या किस चीज़ से मोड़ें। तो मैंने यहाँ पे लिया हुआ है दो कपड़ा सुखाने वाला क्लिप। तो ये क्लॉथ क्लिप मैंने यहाँ पे लगा दिया पर्दे में, तो हमारा काम भी बहुत ही आसानी से हो गया। अभी हमें कुछ भी झंझट नहीं है, पर्दा हमारा खुलेगा नहीं, बिल्कुल इसी तरीके से ये सेट रहेगा। आपके खोलने के बाद ही पर्दा खुलने वाला है। तो मैंने इसमें ना बहुत ही अच्छा अच्छा और tips ऐड किया है, तो वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो सेकंड टिप है वो ये है कि अक्सर क्या होता है कि चूड़ियाँ हम रखते हैं डब्बे में तो वो हौच पौच यानी कि एक दूसरे में मिल जाती हैं और जो सेट होता है वो बिगड़ जाता है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया हुआ है एक रस्सी। आप किसी भी लेज़ का या कुछ भी इस्तेमाल कर सकते हो। आप जो भी सेट आपको अच्छे से रखना है उस सेट को अरेंज करके और रस्सी से एक छोर पे हम इसे बांध देंगे। तो इससे ना सेट का सेट बना रहेगा और ये अच्छे से अरेंज भी हो गया और सेफली रखा भी रहेगा। तो आपको नेक्स्ट टाइम जब भी इसको पहनना होगा तो ये सेट लगा हुआ है, आप इसे आराम से पहन सकते हो। तो मैंने यहाँ पे एक किनारे पे एक सेट को बांध दिया और सेकंड किनारे पे हम यहाँ पे सेकंड हाथ के सेट को बांध देंगे। तो एक कितना स्मार्ट वर्क है, है ना। और हम लास्ट में इसी डब्बे में इसे रख देंगे ताकि ये सेफ रहे। तो डब्बे को बंद कर दीजिए और जहाँ भी रखना है इसे रख दीजिए बस। तो थर्ड मेरी जो टिप है वो इयरिंग्स को लेकर है। मेरे पास ना बहुत सारी इयरिंग्स हैं जो कि ऐसी बिखरी हुई हैं और वो एक दूसरे में ना उलझ जाती हैं, फिर निकालना बड़ा ही मुश्किल हो जाता है। तो मैंने यहाँ पे लिया हुआ है फ़ोम, ये कपड़े का फ़ोम आता है ना जो कपड़े में, नए कपड़े में आता है, मैंने वो फ़ोम लिया हुआ है। तो फ़ोम थोड़ा पतला था तो मैंने इसे एक बार मोड़ लिया। अब क्या करेंगे हम कि जो भी कान का आपको इसमें रखना है उस कान के पेच को निकाल कर इसमें हम सेट कर देंगे और पीछे से पेच को लगा देंगे। इससे कान का निकलेगा भी नहीं और बढ़िया से इसमें रखा रहेगा। और सारे इयरिंग्स ना एक दूसरे में मिलेंगे नहीं। ये देखिए कितने बढ़िया से मैंने इसे अरेंज कर दिया। अब एक डब्बे में हम इसे रख देंगे ताकि ये सेफ भी रहे, इधर उधर जाए भी ना। अब जब भी यूज़ करना हो तो बस आराम से मिल जाएगा, आपको ढूंढने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। तो है ना कमाल की टिप। अगर आपको कोई भी टिप अच्छी लगी होगी तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा।
जो मेरी नेक्स्ट टिप है वो ये है कि अक्सर ना बच्चों को डायपर रैश की बहुत प्रॉब्लम होती है और मेरी गुड़िया है, मेरी भी एक छोटी सी बेबी है, तो मैं उसे क्या करती थी कि मैंने हमेशा उसे डायपर इसी तरीके से पहनाया है जिस तरीके से मैं आपको बताने वाली हूँ। उसे अभी तक डायपर रैश की शिकायत नहीं हुई है। तो जो भी डायपर पाउडर डायपर पाउडर आप यूज़ करते होंगे उस पाउडर को आप डायपर में छिड़क लीजिए। बैक साइड में हम पाउडर को छिड़क लेंगे। तो डायपर में अगर पाउडर रहेगा तो वो जो मॉइस्चर होता है जो भी उसको अब्सॉर्ब करता है, जिसकी वजह से बच्चे को ना गीलापन और चिपचिपाहट नहीं फील होती है। तो रैशेस तो मॉइस्चर के कारण ही आता है, तो बच्चे भी आराम से रहेंगे, उनको इरिटेशन नहीं होगी और रैशेस भी नहीं होगी। मेरी लास्ट टिप है वो करेले को लेकर है। तो करेले को पहले हम इस तरीके से काट लेंगे। इसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच नमक। तो अक्सर ना करेला में बहुत सारी कड़वाहट होती है, तो उसे दूर करने के लिए हम करेले में डाल देंगे नमक और इसे रख देंगे धूप में। धूप में रखने से करेला पानी रिलीज़ करेगा और जो भी कड़वाहट इसकी है ना वो मिट जाएगी। और सेकंड रीज़न ये है कि करेला जब फ्राई करोगे आप तो करेला बहुत ही क्रिस्पी बनेगा, क्योंकि उसकी जितनी भी कड़वाहट है वो हट के करेला ना बहुत ही अच्छा सा मतलब बहुत कुरकुरा बनेगा। तो दोस्तों अगर आपको एक भी टिप अच्छी लगी होगी तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही मस्त मस्त tips लेकर। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।